हलो एब्रिवन, शिर्फ शक्ती चैनल में आप सभी का स्वागत है ये ट्विन फ्लीम्स की करेंट एनरजी के ऊपर वीडियो है इस टाइम जो चल रहा है वो मैं इस वीडियो में कवर करूँगी सबसे पहले देखिए जो कार्मिक हैं इस टाइम बहुत ज़्यादा ट्रिगर कर रहे हैं बहुत ज़्यादा आपको कार्मिक से ट्रिगर मिल रहे हैं कहीं न कहीं ये ऐसे कार्मिक हैं जो अपने काम को बनाने के लिए आपका सपोर्ट चाहते हैं और आप उनको उस काम में सपोर्ट नहीं कर रहे हैं क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो काम जो है कहीं न कहीं गलत है और उसके लिए आप उनके साथ बिविलकुल भी खड़े नहीं हैं और जिसकी वज़े से कार्मिक बहुत जादा इरिटेट हो रहे हैं परिशान हो रहे हैं और सोचने पर मजबूर हैं कि आप पहले जैसे उनक कर रहे हैं और यह चीज़े आपके हीलिंग से आपके अंदर आई है क्योंकि आप पहले हां या ना नहीं करते थे या गलत जगे हां करते थे बात में आपको बहुत जादा ट्रिगर होता था आपकी एनलजी ड्रेन होती थी हर्ट होता था पेन होता था गिल्ट में जाते थे ठीक है बट अब ऐसा कुछ भी नहीं है DMDF के साथ जो आपने boundaries set की हैं बहुती purity के साथ बहुती strong जिसकी वज़े से कार्मिक उसमें enter नहीं कर पा रहे हैं उस energy में नहीं आप आ रहे हैं और नहीं आप उस energy को कार्मिक को दे रहे हैं कुछ कार्मिक ऐसे भी हैं जो आपकी energy के लिए कहीं न कहीं तड़प रहे हैं कि आपकी उनको energy चाहिए जैसे आप उनको पहले emotionally weak थे आप तो आप उनकी हां मिलाते रहते थे कभी भी present हो जाते थे उनके लिए 24 hours available रहते थे बट अब वो चीज आपने बिल्कुल बंद कर दी ह है इसकी वज़े से भी कुछ कार्मिक बहुत जादा trigger है ठीक है अब मैं यहां पर बात करना चाहूंगी आपके DM की तो DM का इस टायम dark night of the soul चल रहा है soul shock से गुजर रहे हैं कुछ में कुछ उनको health issue हो सकते हैं ठीक है financially issue हो सकते हैं यहां पर उनका physical appearance है बहुत बुरी तरीके से change हुआ है बहुत ही जादा unattractive आपको आपके partner दिख सकते हैं उनकी जो personality है बहुत जादा आपको down दिख सकती है brain दिख सकती है low दिख सकती है तो यहां पर अगर वो आपके पास आते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि वो आपका support मांगेंगे ठीक है बट यह ऐसा होगा कि बट जो पूरी तरीके से हील हो गया है उनको यह बताने की जरूरत नहीं होती है कि आपको कितनी energy देनी है कितना नहीं देना है या सच में आपके डियम कार्मिक से बाहर आ गहे हैं या नहीं क्योंकि आप बहां पे mentally खुद को prepare कर लेते हो पूरी तरीके से आप emotionally mentally बहुत ज लाज हो या आक उनके साथ कर रहे हो जिसमें उनको बहुत ज्यादा हर्ट हो ठीक है तो डिम का इस टायम बहुत किसी एडिक्शन में जाना या जब anyone का लाइफ में आते हैं तो किसी ना किसी तरीके कि Ettिक्शन में है headed or कर्मिक की तरफ उनकी लोगे नेर्जी बहुत ज़ाद है और जब वह रिए ही तो कहीं नगहीं आप इक Wickle डिवाइन सोल झा से directions स्लोट कर आना जैस है तो इहां पर आपको ध्यान रखना है कि आपके DM किस energy में है क्योंकि हो सकता है अगर वो low energy से deal कर रहे होंगे आपसे बात करेंगे तो आपके energy drain हो सकती है आप low में जा सकते हो और बहुत आपको negativity feel हो सकती है क्योंकि energy exchange होती ही होती है बट अगर आपने बहुत अच्छे से healing कर ली है तो आपके DM आपसे बात करेंगे इवन आपको ये भी लगेगा कि DM भी कहीं न कहीं heal हो चुके हैं अपनी life में balance हो रहे हैं सही direction में जा रहे हैं सही action ले रहे हैं अपने आपको कार्मिक energy से बहार निकार रहे हैं और ये ऐसा हो भी रहा है आपके कार्मिक के साथ ठीक है तो वो चीज़े उनको trigger कर रही है और trigger होकर ही वो surface पे आके release हो रही है तो आपको डरना नहीं है या आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आपको भी बिल्कुल भी panic नहीं होना है उन चीज़ों को release होने दीजे बिल्कुल भी suppressed मत कीजिए ठीक है कुछ DM जिनने आपको past में block कर दिया था आपसे run कर गये थे वो DM अब कहीं न कहीं आपको unblock करेंगे या unblock करते हुए नजर आ रही है मुझे ठीक है उनकी energy जो है कहीं न कहीं आपको unblock करेगी करेगी अगर आपको नोंने कहीं block कर दिया है ठीक है आपसे बात नहीं कर रहे थे तो अब आपके partner कहीं न कहीं आपसे बात करेंगे बट ये बहुत ज़दा तेजी से नहीं होगा slow होगा मतलब आएंगे थोड़ा सा बात करेंगे फिर distance create कर लेंगे फिर आएंगे फिर जाएंगे तो इस तरीके की energy रहेगी ठीक है बट ये भी एक positive sign है कि हाँ धीरे धीरे आप अपनी journey में आगे union के और बढ़ रहे हो आपकी healing हो चुकी है पुरी तरीके से बट आपकी DM की कहीं ना कहीं deep level पर healing चल रही है और उनको soul shock जो दिये जा रहे हैं कार्मिक के through ही दिये जा रहे हैं ताकि उनकी awakening peak पर हो सके और वही चल रहा है आपके partner के साथ कार्मिक ये चाहते हैं कि जो भी वो कर रहे हैं आप उनको support कर दो किसी तरीके से नहीं कर रहे हो तो वो काम नहीं करेंगे बहुत जादा selfish होना ठीके बहुत जादा लालच देना पैसो का क्योंकि कुछ कार्मिक strongly financially strong होते हैं तो इस चीज का लालच दे के हर किसी को अपने वश्मे कर लेना या अपनी बाते मनवाना ऐसा हो जाता है बट DMDF की जो energy अब मुझे इस energy में नहीं दिख रही है कि आप उनके गलत काम में support करेंगे ही करेंगे जहाँ कुछ भी हो ठीके और यह test भी होता है आपके लिए इश्वर की तरब से कि आपने जो choice बनाई है आप उस पे खरे उतर रहे हैं या नहीं या फिर से imbalance हो रहे हैं कभी सोचते हैं कि हा मुझे ये काम करना है कभी सोचते नहीं करना है कभी आपको ये लगता है कि DM से पात करनी है या नहीं करनी है DM को कभी लगता छोड़ देना है कभी लगता है नहीं छोड़ना है या आप किसी marriage में कहीं न कहीं imbalance हो जाते हो move on करते हो move on करना भी पड़ता है बट आप देखते हो फिर से आपको पीछे खीचा जा रहा है किसी भी तरीके से आपको DM का call आ जाएगा message आ जाएगा या कुछ ना कुछ चीज़े आपके mind में pop up होना start हो जाएगी ठीके आप फिर से उस energy में आ जाओगे ठीके तो ये इसलिए नहीं होता है कि आप फिर से बिल्कुल low में जाएगा आप आपको याद भी आ रही है तो आपको बहां पर balance होना चाहिए कि DM जहां कहीं भी है किसी के भी साथ हो आप trigger नहीं हो रहे हो low में ठीके और DM भी इस energy में कहीं न कहीं आ रहे हैं हाथ चक्रा activate हो रहा है forgiveness के energy acceptance के energy में आपके DM भी है बट कुछ न कुछ आप दोनों के बीच कर्मा आ रहा है जो जिसका release होना बहुत जरूरी है union के लिए अगर आपको लग रहा है कार्मिक हैं तो आपको बहुत शांती से रहना है इस time को निकल जाने दीजिए देन आपको ये action लीजिए ठीक है कोई step लीजिए और जो ये DM है ना जिनकी मैं energy बता रही हूँ कि जिनका physical appearance बहुत जादा weak है बहुत जादा low है या बहुत जादा change दिखेगा unattractive दिखेंगे तो ये वो DM है जिनकी awakening कहीं न कहीं 2022 से हुई ही है ठीक है उनको बहुत जादा trigger मिल रहे हैं अपने कार्मिक से ये marriage हो सकते हैं या इनकी life में कोई family members हो सकते हैं father हो सकते हैं mother हो सकती है even ऐसा भी हो सकता है कि DM को उनकी mother support कर रही है कि मा से भी कहीं न कहीं नराज हो रहे हैं मतलब DM को जो support करता है divine energy को जो support करता है कार्मिक उनसे बहुत जादा jealousy वाले energy में आ जाते हैं उनसे एक distance बनाते हैं या उनकी बहुत जादा चुगली करना उनकी बुराई करना उनको उनसे दूर करने की कोशिश करते है तो ऐसा कुछ हो सकता है कि marriage के लिए भी कुछ DM के family members उनको गलत marriage में ले जाने के लिए force करें उनको support करें या उनके आँखों पर पट्टी बांदे कि नहीं ये लड़की सही है आपको इससे ही marriage करनी हो जिससे DM manipulate हो जाए तो ये चीज़े तभी होती है या तो आप mentally बहुत जादा weak हो आप intuitive नहीं हो DM इतना intuitive नहीं होते है starting उनको नहीं समझ में आता है और कर्मा अगर लिखा है तो आप कितना भी रोक लिजिए intense connection होता है कार्मिक के साथ भी marriage लिखी है तो आपकी वहाँ marriage होई जाती है ठीक है अगर break लिखी है तो marriage के बाद भी वो break होनी ही होनी है ये कर्मा पर depend करता है तो आप यहाँ पर तीन चीज़े कीजिए कर्मा cleansing कीजिए soul contact कीजिए कोई ऐसा person है बहुत ज़्यादा strong karmic है हो पोनो पोनो प्रेयर कीजिए जिससे आपकी जो भी कर्मा है यहाँ पर balance हो चुके है बहुत से DMDF की कर्मा आप balance हो रहे हैं ठीक है अपनी जगे पर आ रहे हैं जहां जिसको जाना चाहिए वहाँ जा रहे हैं ठीक है आपकी life में चाहें वह family में कोई हो या आपके DM की कोई family में हो या relatives हो सब की चीज़े सब अपनी अपनी जगे पर balance होते जा रहे हैं तो यह strong energy निकल के आई है twin flames की जो मैंने आप तक पहुचाई है next video में हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए खुश रहे है सौस्त रहे है